हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? अगर आप बिजली बिल से हैं परेशान तो मेरे पास है समाधान। देखते रहिए आखिरी तक मेरा वीडियो और जब तक ना समझ में आए, जितनी बार देखना पड़े देखिए। और इस वीडियो के आखिर में मैं आपको देने वाला हूँ महत्वपूर्ण फ़ोन नंबर, व्हाट्सएप नंबर, स्कैनर, जिससे आप अपनी समस्या का समाधान करवा सकते हैं बहुत ही आसानी से। लेकिन बीच के वीडियो को भी आप इग्नोर और स्किप मत करिएगा, क्योंकि जो सारी जानकारियाँ मिलने वाली हैं वो बीच के वीडियो से ही मिलेगी। बने रहिए हमारे साथ। से संबंधित समस्या समस्या आपकी, समाधान हमारा। और समाधान हमारा का मतलब ये है दोस्तों, मैं आपको रास्ते बताऊंगा, तरीका बताऊंगा कि आपकी जो समस्या है बिजली का बिल, या आपका बिना कनेक्शन के ही बिजली का बिल आ गया हो, या फिर बिजली का बिल अधिक आ गया हो जितना आपने इस्तेमाल नहीं किया है। और ये कमी होती है विभाग के उन कर्मचारियों के द्वारा जो बिना आपके मीटर की यूनिट को रीड किए हुए, लिखे हुए ही घर बैठे वह आपका बिजली का बिल बना देते हैं, उनके द्वारा होती है। और वही विभाग में बैठे कुछ उनके ऊपर उनके सीनियर भी वही कार्य करते हैं जो उन्हें बना के दे दिया जाता है। अब उपभोक्ता क्या करता है? उपभोक्ता इस बिल को सही कराने के चक्कर में कई दिनों तक, महीनों तक वह बेचारे दौड़ते रहते हैं विभाग की ऑफिसों में, एसडीओ हो गए, जेई हो गए, इन सभी से दौड़ते दौड़ते मिलते मिलते इनकी समस्या का समाधान नहीं हो पाता। दोस्तों, मैं आपको रास्ता बताऊंगा कि आपको इस समस्या से निजात कैसे मिलेगी। अगर आप पीड़ित हैं, बिना कनेक्शन के आपके नाम से बिजली का बिल आ गया। अगर आप पीड़ित हैं कि आपकी यूनिट कम चली हुई है, आपका बिल ज़्यादा बना दिया गया। अगर आप पीड़ित हैं कि आपका कनेक्शन घरेलू है और एक किलो वाट से है, दो किलो वाट का है और चार पाँच किलो वाट का कनेक्शन बना दिया गया और बिल ज़्यादा दिखा दिया गया। अगर आप पीड़ित हैं कि आपका मीटर ख़राब है और मीटर भी नहीं लगा है, फिर भी बिल ज़्यादा बना दिया गया, तो इन संबंधों पे मैं बात करूंगा और बात करते करते मैं आपको रास्ते बताऊंगा। दोस्तों, जहां तक बात मैं उत्तर प्रदेश की कर रहा हूं, उत्तर प्रदेश में पांच विभाग हैं। एक पूर्वांचल वितरण विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, दूसरा पश्चिमांचल दक्षिणांचल, मध्यांचल और यूपी और केस को कानपुर जो सप्लाई करती है बिजली कानपुर को। दोस्तों, इसमें कई प्रकार के कनेक्शन होते हैं। घरेलू कनेक्शन एक किलो वाट, दो किलो वाट, व्यावसायिक कनेक्शन एक किलो, पाँच किलो, दो किलो, दस किलो और शहरी घरेलू कनेक्शन एक किलो से लेके दो किलो, तीन किलो तक, पाँच किलो तक। शहरी व्यावसायिक कनेक्शन, इन सभी के रेट अलग अलग हैं। तो दोस्तों, मैं इन सभी की लिस्ट भी लगा दूँगा और जितने सारे अपने उत्तर प्रदेश के कंपनियां हैं जो बिजली सप्लाई करती हैं, उनका मैं उनका मैं फ़ोन नंबर के साथ उनका जो सिस्टम है वो भी मैं आपको फ़ोन नंबर के साथ टैग कर दूँगा। दोस्तों, पूर्वांचल में या उत्तर प्रदेश के इन पांच इन कंपनियों के द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में एक जो एक किलो वाट तक के ग्राहक हैं उनको एक यूनिट का तीन रुपये पैंतीस पैसे चार्ज लिया जाता है, एक यूनिट से लेके सौ यूनिट तक के लिए। और अगर यही जो है इनका सौ यूनिट से लेके एक सौ पचास यूनिट तक अगर बिल इनका हो जाता है तो यह आपसे लेंगे तीन रुपये पचासी पैसे प्रति यूनिट। और अगर आप ये ग्राहक जो हैं घरेलू एक किलो वाट तक के, अगर यह एक सौ इक्यावन यूनिट से ऊपर तीन सौ यूनिट तक जाते हैं तो इनको कंपनी चार्ज करती है पाँच रुपये प्रति यूनिट। अब अगर यही देखिए तीन सौ एक से पाँच सौ यूनिट के बीच में जब ये जाते हैं तो यही बिजली कंपनी घरेलू उपभोक्ता से प्रति यूनिट का पाँच रुपये पचास पैसे प्रति यूनिट का चार्ज लगाती है। अब यही घरेलू कनेक्शन धारक अगर इनका एक महीने में 500 के ऊपर अगर बिजली खर्च होती है तो कंपनी लगाती है इनके ऊपर छः रुपया प्रति यूनिट। फिक्स चार्ज एक किलो वाट तक का है, पहले पचास लगता था, अभी भी कभी कहीं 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 पचास लगता है, अब नब्बे रुपये फिक्स चार्ज लगाते हैं। उसके पास उसके बाद अधिभार लगाया जाता है जो संप जो कंपनी टैक्स आपसे लेती है बिजली बिल जोड़ने के बाद। तो दोस्तों, यह रही आपकी व्यवस्था। अच्छा, अब समस्या आती कहाँ से है हमारे पास? समस्या आती यहाँ से है कि जो ग्राहक का मीटर लगा हुआ है, मीटर रीडर बिना बिजली का बिल घर पे आकर निकाले ही वो अपने घर से बिजली का बिल बनाना शुरू कर देते हैं। दोस्तों, जब वह बिजली का बिल बनाना शुरू कर देते हैं, इससे अंतर आता है यूनिट का और बिल का। मान लिया है आपके यूनिट पे, आपके मीटर पे चला है 500 और वह जो है कि घर से बिना आए साढ़े चार सौ यूनिट का बिल बना दिए या फिर साढ़े पाँच सौ यूनिट का बिल बना दिए, छः सौ यूनिट का बिल बना दिए, जबकि आपके मीटर में चला कुछ और है। दोस्तों, यूनिट के अनुसार से बिल तो वो निकाल देते हैं, लेकिन अंतर आता है मीटर में जो यूनिट चली हुई है। जब कभी वही आपके घर पे आ कर के जब वह मीटर की यूनिट निकाली जाती है तो वह जो डिफरेंट होता है वह हमारे लिए मुसीबत का कारण बनता है। और इसी डिफरेंट को सही कराने के लिए कभी-कभी बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अगर विभाग के अधिकारी कर्मचारी ठीक ठाक हैं तो समस्या का तो समाधान कर देंगे किसी कैंप में या फिर ऑफिस में, लेकिन अगर कहीं व्यवस्था किसी किसी जगह ठीक नहीं है तो दौड़ते दौड़ते बड़ा समय निकल जाता है। अच्छा, एक लाइन और हुआ करती थी फिक्स लाइन, जो मीटर बिना मीटर के भी ऐसे सिस्टम हुए हैं। तो दोस्तों, बिना मीटर के अगर सिस्टम लगे हुए थे तो उसको आप मीटर से करवा लीजिए, क्योंकि बिना मीटर वाला जो घरेलू कनेक्शन था वो साढ़े चार सौ रुपये फिक्स चलता था। अच्छा, और अगर कहीं कहीं ना कहीं अगर बिल किसी का रुका हुआ है तो दोस्तों उसके ऊपर बहुत ज़्यादा चार्ज लगाया जाता है, बहुत ज़्यादा ब्याज भी लगाया जाता है। तो लोग इंतज़ार करते हैं छूट आएगी, तो ये छूट की व्यवस्था तो सरकार की बहुत बढ़िया है, और वो कब आती है ये समय के अनुसार फिक्स करता है। कभी मार्च में आती है, कभी जून जुलाई तक चलती है, कभी अप्रैल में आती है, कभी फरवरी में भी आ जाती है किसी साल। तो इंतज़ार करना होता है, ठीक होता है, वह इसको बहुत बढ़िया व्यवस्था है। लेकिन अगर कहीं बकाया कम है और आप छूट का इंतज़ार कर रहे हैं तो ये आपकी व्यवस्था के ऊपर निर्भर करता है। लेकिन जो समस्या का समाधान मैं आपको बताने वाला हूँ, यह समस्या का समाधान आप प्रति महीने यह जान लीजिए कि विभाग में बिजली विभाग में बिजली का बिल एक तारीख से पंद्रह तारीख के बीच में लोग निकालते हैं। कहीं कहीं चार पाँच छः सात, कहीं कहीं नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह तारीख तक लोग पहुंचने का फरमान सरकारी कंपनी ने प्राइवेट कंपनियों को टेंडर दे रखा है बिजली बिल निकालने का। अब उनके कर्मचारी अगर बिल निकालने आ गए तो ठीक है, और अगर बिल निकालने नहीं आए तो आप जेई को या एसडीओ को फ़ोन करिए कि साहब हमारा बिल निकालना है, बिल निकलवाइए। अगर वो बिल नहीं निकालने के लिए भेज रहे हैं तो जो अपना वेबसाइट वेबसाइट है कम ये बिजली विभाग का, उस पर जा कर के वहाँ से भी आप निवेदन कर सकते हैं या शिकायत कर सकते हैं। फ़ोन नंबर है बिजली विभाग का, उसके ऊपर आप जो है कि वो फ़ोन करके या कंप्लेन करके भी आप बिजली के बिल न निकालने की वजह से जो समस्या है उसका आप शिकायत कर सकते हैं, बिजली का बिल निकल जाएगा।
अच्छा, यहाँ समस्या एक और आती है, आपकी बिजली का बिल जो निकालने आता है मीटर रीडर, वो कभी-कभी जानबूझ करके आपके बिल को गलत तरीके से निकाल देता है। और जब निकाल देता है तो जानते हैं आपसे क्या कहता है? कहता है कि भैया आपका बिजली का बिल ख़राब आ रहा है, आपके मीटर में कुछ गड़बड़ी हो गई जिससे आपका बिल ज़्यादा आ रहा है। आप एक काम करिए, मुझे हज़ार पाँच सौ रुपये दीजिए, मैं आपकी समस्या का समाधान करवा दूँगा। पहले बहुत तरीके से लोगों ने लूटा, बहुत सारे किसान परिवारों को, लेकिन अब लोग जागरूक हो गए, अब लोग नहीं देना चाहते। लेकिन अगर ऐसी भी कोई ऐसी डिमांड आपसे की जा रही है कि आप पैसे दीजिए, आप ये कीजिए, तो आप उस समय उस व्यक्ति की रिकॉर्डिंग कर लीजिए और संबंधित विभाग के उच्चाधिकारियों तक वो रिकॉर्डिंग आप भेज करके इसके खिलाफ शिकायत कर सकते हैं और जो गड़बड़ इनके द्वारा की गई इसका दंड भी इनको मिलेगा। आपकी बिजली की व्यवस्था भी जो बिल में गलत हुआ उसका सुधार भी विभाग के कर्मचारी करेंगे। अच्छा, और अगर कहीं ना कहीं आपको किसी भी अन्य समस्याओं से बिजली का बिल, बिजली का कनेक्शन, या फिर बिजली का कनेक्शन आपने लिया ही नहीं, आपने किसी एक दिन भी बिजली नहीं जलाई, एक बल्ब भी नहीं जलाया, फिर भी नाजायज़ कनेक्शन कर दिया गया है, उसकी भी शिकायत बहुत सारी है, तो उसके लिए भी समस्या का समाधान मैं आपको बताने जा रहा हूँ। एक लेटर लिखिएगा, लेटर में सत्यापन, कभी अपने गांव से पंचनामा, पंचनामा का मतलब होता है पांच लोगों के द्वारा जो आपके घर के आसपास हैं, ऐसे लोगों के घर के लोगों का दस्तखत, एक एप्लीकेशन लिखने के बाद उनका करवाइए, फ़ोन नंबर लीजिए और अपने गांव के मुखिया जो प्रधान हैं, सरपंच हैं, उनके भी सिग्नेचर और उनका एक लेटर बनवा करके उस पर अटैच करिए और एसडीओ ऑफिस कार्यालय जाइए, वहाँ अपनी बात रखिए, वह जांच का आदेश देंगे। जांच करने के बाद अगर आप सत्यता पाए जाते हैं और नहीं आपकी बात सत्य पाई जाती है, विभाग से गलत तरीके से बिल बना के भेजा गया है, अगर कार्रवाई हो जाती तो ठीक है, नहीं कार्रवाई होती है तो मित्रों, आज के ऊर्जा मंत्री हमारे हैं ए के शर्मा जी। ट्विटर का एक अकाउंट बनाइए, ए के शर्मा जी को आप ट्वीट करिए, आप उनको टैग करते हुए हैशटैग या फिर आप उनको at the rate A K Sharma Bharat के नाम से उनकी वेबसाइट, उनका एक आईडी है, आप उनको टैग करते हुए आप जिस भी डिस्कॉम से आते हैं, U P P C L, Purvanchal विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, मध्य मध्यांचल हैं, दक्षिणांचल हैं, तो उस हेडक्वार्टर को आप टैग करते हुए आप अपनी शिकायत लेटर लिख करके बिजली के बिल के साथ आप अटैच अटैच करेंगे। इसके साथ क्या होता है कि आपको एक घंटे दो घंटे में आपका जो फ़ोन है, फ़ोन नंबर भी आप डालेंगे, आपके पास फ़ोन आएगा विभाग का।
कि आपकी जो समस्या है, हम उस समस्या को आपके क्षेत्रीय कार्यालय में ट्रांसफ़र करते हैं, जांच का आदेश दे दिया जाता है। एक दिन दो दिन में वो जांच होगी और जांच होने के बाद देखिए क्या रिपोर्ट लगाया जाता है। अगर रिपोर्ट पॉजिटिव है, आपके पक्ष में है तो ठीक है, और फिर भी अगर नहीं कुछ ऐसा होता है, कुछ व्यवस्था नहीं होती है, तो आप लखनऊ सीधा जाएंगे। लखनऊ आपको जाने का मतलब, मैं आपको एक ईमेल आईडी दूंगा लखनऊ का, जो लखनऊ हेडक्वार्टर का है। वहाँ आप अपने सारी व्यवस्था को नोट करते हुए, सारी व्यवस्था को आप जो है ये अपना समस्या को लिखते हुए आप ईमेल करेंगे उस लिंक पे। जब आप लिंक पे आप ईमेल करेंगे तो वहाँ से डायरेक्टली हाई प्रेशर में जो आपके क्षेत्र के विद्युत विभाग के कर्मचारी, उनके पास और भी तरीके से जांच करने का आदेश आएगा और मुझे लगता है कि आने वाले समय में आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा, क्योंकि ये जब बड़े अधिकारियों के संज्ञान में चली जाती है तो ये लोगों को मजबूर होना पड़ता है। अच्छा, ये तो हमने आपकी समस्या का समाधान बता दिया। अच्छा, कभी-कभी ऐसा होता है कि जो हमारे ग्राहक बंधु हैं, जो हमारे मित्रगण हैं, जिन्होंने कनेक्शन ले रखा है, कभी-कभी वो बेचारे बात नहीं कर पाते ढंग से, अपनी समस्या ठीक से बता नहीं पाते, इसके वजह से भी उनकी समस्या का समाधान नहीं हो पाता। मित्रों, पहले बहुत धांधलियाँ चलती थीं, रिश्वत मांगे जाते थे, रिश्वत के आधार पे कई बार कितने कनेक्शन को इन्होंने डिस्कनेक्ट भी किया, कभी ख़त्म भी, बीस हज़ार का बिल है दस हज़ार देने पे भी ख़त्म हो गया। लेकिन मित्रों, अब ऐसा नहीं हो पा रहा है। इसलिए नहीं हो पा रहा है कि बहुत सारे घोटले घोटालेबाजी हुई है और विभाग बहुत चेतन हो चुका है। कितने एस डी ओ हैं, जे ई हैं, इन लोगों के ऊपर जांच आ चुकी है, कितने लोग फंस चुके हैं, कितने अभी तक जेलों में हैं। दोस्तों, हम बात आपको सीधा बता रहे हैं, ईमानदारी की बात बता रहे हैं। ना आपने कभी रिश्वत किसी को देनी है, ना ये रिश्वत के बारे में कभी सोचना है। हम एक जिम्मेदार नागरिक हमें बनना है और जिम्मेदारी के साथ साथ हमें जागरूक रहते हुए अपनी समस्या का समाधान अच्छी तरीके से बात को रखते हुए करवाना है। हर कार्यालय में हमने देखा है कुछ अच्छे लोग भी होते हैं, कुछ गलत भी होते हैं, लेकिन आज का जो जागरूक मतलब आज का जो जागरूक उपभोक्ता है, अगर वो ठीक से अपनी बात को रख पा रहा है तो दोस्तों आपकी समस्या का समाधान तो हुआ ही है और हो भी रहा है, होगा भी। क्योंकि मेरी एक समस्या ऐसे ही बहुत ज़्यादा अटकी हुई थी, तो जब हमने अच्छी अपनी पूरी तरीके से बात बताई अधिकारियों को, तो उन्होंने माना कि हाँ गलत हुआ है, और जिन मीटर रीडरों ने जिनके द्वारा गलत किया गया था उनके ऊपर कार्रवाई हुई, हमारा बिजली का बिल सही हुआ और हम लगातार हर महीने बिजली का बिल बुला करके ये मीटर रीडर को निकलवाते हैं, या तो सेम डे या फिर अगले दिन जमा कर देते हैं। तो दोस्तों, आप अपनी बात को ठीक तरीके से तरीके से रखेंगे। अच्छा, एक चीज़ और है, कभी-कभी अधिकारी भड़कते क्यों हैं?
हमने देखा है कार्यालयों में लोग या तो कभी नशे में जाते हैं, कभी दारू पी लेते हैं, उसके उनके मुँह से बदबू आती है। कभी कभार गुटखा इतना मुँह में अपने खा करके भर लेते हैं कि जब वो बात करते हैं तो थूक सामने वाले अधिकारी के ऊपर जाती है, इतना बदबू, साफ सफाई नहीं। तो जब कोई बात करने जाते हैं तो जो अधिकारी हैं बेचारे कार्यालय में बैठे वो भड़क जाते हैं। तो दोस्तों, साफ़ सुथरा हुए, साफ़ सुथरा रहें, साफ़ सुथरा हो करके जो आपके मुद्दे हैं, मुद्दों को ठीक तरीके से रखें तो आपकी समस्या की इसका समाधान होगा, अवश्य होगा। क्योंकि यहाँ की आप एक बात जान लीजिए, बेशक आप वो बात आपको कोर्ट की बता रहे हैं, बेशक आप हर प्रकार से सही हैं, आपने कोई गलती नहीं करी है, आपका मुद्दा भी सही है, लेकिन अगर आपका वकील आपको मुद्दे को ठीक तरीके से कोर्ट में केस को जज के सामने जब ठीक से पेश नहीं कर पाता तो सब कुछ होते हुए भी, सही होते हुए भी आप मुकदमा हार जाते हैं। कहने का भाव क्या है मेरा कि मित्रों, आप अपनी बात को ठीक तरीके से रखिए, ईमानदारी से रखिए, सच्चाई से रखिए। बहुत अच्छे अच्छे अधिकारी, बहुत अच्छे अच्छे ऑफिसर और ईमानदार ऑफिसर भी बैठे हुए हैं विभाग में, वो आपकी समस्या का समाधान ज़रूर करेंगे। तो मित्रों, आपसे निवेदन है कि मेरे इस लिंक को, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और कोई समस्या अगर आपकी नहीं सुन पा रहे हैं, नहीं सुन रहे हैं कोई भी अधिकारी, तो मित्रों आप हमें अपनी समस्या मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं आपकी समस्या का समाधान आपके द्वारा करवाऊंगा। न झगड़ा करने की ज़रूरत है, न बवाल करने की ज़रूरत है, न प्रदर्शन करने की ज़रूरत है। शांति तरीके से आपकी समस्या का समाधान मैं करवाऊंगा, आपके द्वारा करवाऊंगा, जहां रहेंगे वहीं से करवाऊंगा। मैं अपने अनुभवी बात आपको बता रहा हूं। तो आपकी जितनी सारी समस्या है, आपकी समस्याओं का समाधान आपके द्वारा ही होगा और जो विभाग में बैठे हैं उनके द्वारा ही होगा। तो मित्रों, जितने सारे जानकारियां हैं मैं अभी वीडियो के आखिर में लिखने वाला हूं और टैग करने वाला हूं, और टैग के साथ साथ जो समस्या जहां से आने वाली है उन वहां के फ़ोन नंबर भी मैं आपको देने वाला हूं। तो बने रहिए मेरे साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।
दोस्तों, ये लिस्ट है जो ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में लगती है। पंप सेट का ये बिल है और ये ग्रामीण क्षेत्र में एक किलो वाट तक के धारकों का है। और देख सकते हैं, अनेक प्रकार से समझ सकते हैं। और ये केस्को कानपुर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कंपनी का नंबर है, ये वहाँ का पता है केस्को का, Kanpur electricity supply company limited headquarter. और ये मध्यांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड हेडक्वार्टर का ट्विटर अकाउंट है। और ये पश्चिमांचल का phone number, WhatsApp number, scan code सब कुछ मौजूद है।
और ये दक्षिणांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड का phone number, WhatsApp number, scan code, Purvanchal Vidyut Vitaran Nigam limited का फ़ोन नंबर, व्हाट्सअप नंबर।